कृपया वीडियो को पूरा देखिएगा, अधूरे ज्ञान से कोई लाभ प्राप्त नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल Astro Sach पर। पीपल एक ऐसा पौधा है जिसकी पूजा से बहुत ही चमत्कारी और बहुत ही जल्दी लाभ समझा गया है, देखा गया है। ऐसा भी देखा गया है कि कोई मानव बहुत समय से बीमार है, बहुत परेशान है और वह पीपल में जल अर्पित करते हैं तो बहुत ही जल्दी उनको दवाइयों का लाभ होता है और वह स्वस्थ हो जाते हैं। आप रूप से परेशान हैं, शारीरिक रूप से परेशान हैं, मानसिक रूप से आप बहुत अधिक परेशान हैं, तनाव में रहते हैं, चिंता में रहते हैं, कर्ज में डूबे हो, किसी भी तरह की आपकी परेशानी हो, अगर आप पीपल की पूजा करते हैं, पीपल में जल देते हैं, दीप दान करते हैं, परिक्रमा करते हैं, तो आपके जीवन की समस्त समस्याएं बहुत ही जल्दी दूर होती है। भगवान श्री हरि विष्णु का साक्षात नारायण का ही स्वरूप समझा गया है इस वृक्ष को, और भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं गीता में यह बात कही ही भी है कि वृक्षों में पीपल हो तो जब हम भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करते हैं या फिर हम पीपल वृक्ष की पूजा करते हैं तो बहुत ही जल्दी हमें लाभ हासिल होता है। पीपल के वृक्ष में भगवान श्री हरि विष्णु के अलावा तैंतीस कोटि देवी देवताओं का भी वास समझा गया है और जो हमारे पिता होते हैं, पूर्वज होते हैं, उनकी दिव्य आत्माएं भी पीपल के वृक्ष में निवास करती हैं। तो जब हम पीपल की पूजा करते हैं बहुत ही जल्दी चमत्कारी रूप से लाभ हासिल होता है। कारण क्या है? क्योंकि इस एकमात्र वृक्ष के पूजन से सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद हमें हासिल होता है, भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा हमें हासिल होती है और हमारे पूर्वज यानी जो हमारे पितृ होते हैं उनका भी आशीर्वाद हमें है हासिल हो जाता है। क्योंकि मात्र इस वृक्ष के पूजन से हम सबकी पूजा एक साथ कर लेते हैं तो सबकी कृपा भी हमें बहुत ही जल्दी मिल जाती है। आज की वीडियो में हम आपसे बात वाले हैं एक बहुत ही चमत्कारी और अचूक उपाय के बारे में, परंतु दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएगा। तो दोस्तों शनिवार को सूर्यास्त के बाद ये उपाय करना है और अगर आप शनिवार के दिन ये उपाय करते हैं तो मात्र एक शनिवार इस उपाय को करने से आपकी समस्त कामना पूर्ण हो जाती। किसी भी कामना से आप यह उपाय करेंगे आपकी वह कामना अवश्य पूर्ण होगी। अगर आप धन के लिए बहुत अधिक परेशान हैं, आर्थिक रूप से आप बहुत अधिक परेशान हैं, कर्ज में घिरे हो, व्यापार में आपके लगातार घाटा होता जा रहा है, आपके ऊपर लोन।
यह कर लगातार चढ़ता जा रहा है, नौकरी मिलने में समस्या आ रही हो, अच्छी नौकरी पाना चाहते हैं, तब भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। घर में बहुत अधिक कलह क्लेश रहता है, खर्च अधिक और धन का आगमन बहुत कम है, तब भी आप इस उपाय को करें, जल्दी ही आपको लाभ होगा। और कई बार ऐसा होता है कि आपके पास धन तो बहुत आता है, परंतु वह धन बेवजह के खर्चों में निकल जाता है, या तो बीमारियों में या फिर आप ब्याज भर देते हैं, या लड़ाई झगड़े कोर्ट कचहरी के चक्कर में आपके धन का खर्च हो रहा है, धन का सदुपयोग नहीं कर पाते हैं और जब भी आपको धन की आवश्यकता था होती है, आपको कर्ज लेना पड़ता है। अगर आप इससे परेशान हैं, मतलब धन के किसी भी तरह की समस्या से आप परेशान हो, घर में कलह क्लेश से परेशान हो, तो इस उपाय को करें, जल्दी ही आपको लाभ होगा। मां लक्ष्मी की अपार कृपा हासिल हो जाती है। इस उपाय को करने से धन संचय भी होगा, धन आगमन भी होगा, व्यापार में भी आपको लाभ होगा और नौकरी की समस्याएं दूर होंगी। बहुत ही अचूक उपाय है, आजमाया हुआ उपाय है। अगर आप विश्वास करेंगे आपको लाभ बहुत ही जल्दी होगा। और मात्र एक शनिवार ये उपाय करना है, बस मन में विश्वास रखकर करें, आपका कोई भी काम हो अवश्य बनेगा। करना क्या है, शनिवार के दिन शाम के समय सूर्यास्त के बाद ये उपाय आपको करना है। तो शनिवार की शाम को आप किसी भी पुराने पीपल वृक्ष के नीचे जाएं। पुराना पीपल वृक्ष मतलब कोई पीपल का नया पौधा नहीं होना चाहिए। जैसे कि जितना वृक्ष पूजित होता है उतना अधिक हमें उससे लाभ हासिल होता है। जैसे कि वृक्ष ऐसा चाहिए जिसकी पूजा निरंतर होती हो, जिस पर लोग पूजा करते हो, ऐसे पीपल के वृक्ष के पास आपको जाना है और शाम के समय जाना है। कुछ सामग्री आपको चाहिए। जब आप पीपल वृक्ष के नीचे जाते हैं तो थोड़ी सी रोली चाहिए और एक छोटा सा लाल कपड़े का टुकड़ा ले सकते हैं आप। जैसे एक लाल रुमाल भी चलेगा, जो भी आपके पास उपलब्ध हो ले लीजिए। लाल चाहिए जो हम हाथ में बांधते हैं, मौली जो पूजा के समय हाथ में बांधा जाता है उसे कहते हैं, वो आपको चाहिए तो थोड़ा सा ले लीजिए। उसका प्रयोग आपको वहां पर करना पड़ेगा। इसके अलावा आपको चाहिए एक आटे का दीपक। आप गाय का घी लेकर जाएं और उससे प्रज्वलित करें, या फिर तिल का तेल होना चाहिए। सरसों के तेल से आज हम प्रज्वलित नहीं करेंगे क्योंकि हम यह प्रयोग जो कर रहे हैं धनदायक प्रयोग कर रहे हैं। मनोकामना पूर्ण करने के लिए यह प्रयोग किया जा रहा है। आटे का दीपक जैसा कि आप सभी जानते हैं मनोकामना पूर्ति के लिए बहुत ही अचूक उपाय होता है। आटे का दीपक प्रज्वलित करें किसी भी कामना के लिए तो बहुत ही जल्दी आपकी कामना पूर्ण हो जाती है। तो हमें ये जो आटे का दीपक और जो भी सामग्री है यह लेकर शाम के समय जाना है। सूर्यास्त के समय यानी कि जब सूर्यास्त हो रहा हो उस समय हमें जाना है। सूर्यास्त के बाद से लेकर आपको आठ बजे रात्रि तक पीपल की पूजा कर लेनी है। इसके बाद आपको पीपल की पूजा नहीं करनी चाहिए। पीपल वृक्ष के नीचे कभी भी देर रात में नहीं जाना चाहिए तो आठ बजे पहले पहले आपको यह उपाय कर लेना है। इसके लिए आप समय पर पीपल वृक्ष के नीचे पहुंच जाएं। अब आपको करना क्या है, सर्वप्रथम जब आप पीपल के नीचे जाएंगे तो आप पीपल देवता को, पीपल वृक्ष को प्रणाम कीजिए। उसके बाद सभी देवी देवताओं को प्रणाम कीजिए, भगवान श्री हरि विष्णु को प्रणाम कीजिए, नमस्कार कीजिए। सभी जो हमारे पितृ पूर्वज होते हैं उन सबको हृदय से नमस्कार कीजिए। और इसके साथ ही आपको हनुमान जी को नमस्कार करना है, शनिदेव को करना है। शनिवार का दिन है तो शनिदेव को अवश्य नमस्कार करें और इसके साथ ही हनुमान जी की भी आपको आराधना करनी है। आटे का दीपक जो आप लेकर गए हैं पीपल वृक्ष के नीचे, पीपल वृक्ष की जड़ में, जड़ के पास जला दीजिए। उसके बाद आप एक बार हनुमान चालीसा का पाठ कर लीजिए। हनुमान जी का ध्यान करके मन में हनुमान जी को स्मरण करते हुए एक बार हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए। और जब आपका पाठ पूरा हो जाता है तब आपको का जो वृक्ष है उसमें एक पत्ता देखना है, एक बड़ा पत्ता लगा हुआ ही पता होना ही पीपल का पत्ता आपको तोड़ना नहीं है, वृक्ष में ही लगा रहे वो पत्ता और उसी पत्ते पर आपको जो आप रोली लेकर गए हैं आप इसे थोड़ा सा जल देकर आप उसे गीला कर लीजिए और उसके बाद आपकी मनोकामना उस पीपल पत्ते पर अपनी अनामिका उंगली से लिखनी। रोली में थोड़ा सा जल मिलाकर उसके बाद अपनी अनामिका उंगली से आपकी जो भी मनोकामना, जो भी आपकी इच्छा है, जो भी परेशानी है आपकी, आप उस पर लिख दीजिए। जैसे आपको व्यापार में वृद्धि चाहिए, व्यापार में धन चाहिए, व्यापार में लाभ चाहिए तो यह लिख सकते हैं। नौकरी की समझ ईर्ष्या है तो आप नौकरी लिख दीजिए। और अगर आपको धन की समस्या है, कर्ज की समस्या है, जिस भी परेशानी से आप मुक्ति पाना चाहते हैं उस परेशानी को आपको उस पत्ते पर लिखना है। इसलिए थोड़ा सा बड़ा पत्ता हो, इस तरह से आपको पत्ता चुनना है, पत्र तोड़ना नहीं है, यह आपको ध्यान रखें ना है जब आप अपनी मनोकामना लिख देते हैं। उसके बाद उसी पत्ते वाली डाली के ऊपर आपको सात बार जो आप कलावा लेकर गए हैं वह बांध देना है। कलावे को सात बार घुमा दीजिए और बहुत ढीला दिए ताकि पत्ता टूटे ना, बहुत आराम से उसको बांध दीजिए। उसके बाद जो बचा हुआ कलावा है उसे आप अपने दाहिने हाथ में बांध लीजिए, सात बार लपेट लीजिए। अगर थोड़ा सा ही कलावा हो तो उतना भी बांध सकते, परंतु अगर आपके पास अधिक कलावा बचा हुआ है तब सात बार अपने हाथ में भी घुमाकर बांध लीजिए। इसके बाद आपको पीपल वृक्ष की छाया में ही बैठकर एक मंत्र का जाप करना है। बहुत ही चमत्कारी मंत्र है, अचूक मंत्र है, नोट कर लीजिए। हम स्क्रीन पर भी इसको आपको दे रहे हैं, आप इस मंत्र को नोट कर लीजिए। इस मंत्र का जप आपको पीपल वृक्ष की छाया में करना है। पीपल वृक्ष छाया में बैठकर जप आ गया कोई भी मंत्र बहुत ही जल्दी सिद्ध हो जाता है और बहुत ही जल्दी आपकी कामना को पूर्ण कर देता है। आप चाहे हनुमान चालीसा का पाठ करें, सुंदरकांड का पाठ करें या फिर कोई भी पाठ, कोई भी मंत्र अगर आपको करना हो तो अगर आप पीपल वृक्ष की छाया में बैठकर करते हैं तो बहुत ही जल्दी आपके मन की कामना पूर्ण हो जाती है। पीपल वृक्ष के नीचे बैठकर, छाया में बैठकर अगर हम अपने मन की कोई बात कहते हैं, कोई कहते हैं तो उसका निवारण बहुत जल्दी हो जाता है। इसलिए आपको ये जो जप करना है वो पीपल वृक्ष की छाया में ही करना है। अगर आप माला लेकर जाते हैं तो रुद्राक्ष की माला ले जाइए, माला पर नहीं करना चाहते हैं आप ऐसे भी जैसे कि आधाया चालीस मिनट जितना भी आपके पास समय हो अधिकाधिक संख्या में इस मंत्र का जप कर लीजिए। अगर आपके पास माला नहीं है तो, और अगर आपके पास माला है तो 108 मनकों की माला की लेकर जाइए और तीन माला इस मंत्र का जप कर लीजिए। इस तरह से आपको जाप करना है। जब आपका पूरा हो जाता है, आप पीपल वृक्ष को प्रणाम करें, सभी देवी देवताओं को प्रणाम करें, अपने पितरों का आशीर्वाद लें और पितरों को हृदय से नमस्कार करें, शनिदेव को प्रणाम करें, हनुमान जी को प्रणाम करें, सभी देवी देवताओं को जब आप प्रणाम करते हैं अपने मन की कामना भी वहां पर कहें कि की है पितृ देवता भगवान श्री हरि विष्णु फिर हे हनुमान जी, सभी देवी देवताओं का स्मरण करते हुए आपके मन में जो भी परेशानी हो, जो भी आपकी इच्छा हो, जरूर पीपल वृक्ष के नीचे कहनी चाहिए। बहुत जल्दी पीपल वृक्ष के नीचे कही गई कामना पूर्ण हो जाती है और समस्या कोई भी हो बहुत जल्दी उसका निवारण हमें मिल जाता है। तो आपको करना क्या है, सबको प्रणाम करने के बाद आप जो लाल कपड़ा लेकर गए हैं उस लाल कपड़े में पीपल की जड़ से चुटकी भर मिट्टी यानी एक चुटकी मिट्टी निकाल, मतलब थोड़ी सी मिट्टी आपको चाहिए, आप उसे लाल कपड़े में रखकर लपेट लीजिए, उस कपड़े को बांध दीजिए और फिर सभी देवी देवताओं को प्रणाम करते हुए अपने मन की कामना मन में रखकर भगवान श्री हरि विष्णु सहित सभी देवी देवताओं से कहने के बाद यह मिट्टी लेकर आपको अपने घर आ जाना है। घर में आप यह मिट्टी अपने धन रखने के स्थान पर रख दीजिए, जहां पर भी आप धन रखते हैं, या आपके पास अगर तिजोरी है तो तिजोरी में रख। व्यापार में अगर आपको नुकसान हो रहा है, व्यापार के लिए कर रहे हैं, तो आप ये जो मिट्टी है अपने व्यापार के गल्ले में रख दीजिए। कहीं भी धन रखने के स्थान पर आपको यह मिट्टी रखनी है। बहुत ही जल्दी आपके जीवन में अगर धन की समस्या है तो उससे आपको छुटकारा मिल जाता है और जब धन घर में आता है, आप पर मां लक्ष्मी की कृपा हो जाती है, तो आपस में प्रेम व्यवहार भी बनता है, घर में सद्भावना आती है, कलह क्लेश सब दूर हो जाते। अगर धन का आगमन निरंतर घर में होने लग जाता है और धन घर में टिकने लग जाता है।
अब आपके प्रश्न होंगे कि इस उपाय को हमें कब तक करना है। देखिए, इस उपाय को मात्र एक शनिवार ही हमें करना है। सिर्फ एक शनिवार आप यह उपाय करेंगे, घर में लाकर अपने धन रखने के स्थान पर वो मिट्टी रख देंगे तो इसके बाद चमत्कार आप स्वयं देखेंगे। अगला जो आपका प्रश्न है कि इसमें को हमें घर में कब तक रखना चाहिए, तो हमेशा रखें घर में, क्योंकि यह देव वृक्ष के नीचे की मिट्टी है। ऐसी मिट्टी जैसे कि हम कहीं पवित्र स्थानों पर जाते हैं तो वहां से भी थोड़ी सी मिट्टी लाकर हमें अपने घर में रखनी चाहिए। तो यह देख वृक्ष है, पीपल वृक्ष है, उसके नीचे की मिट्टी है, हमेशा आप अपने घर में रखें, अपने धन रखने के स्थान पर रखें, कभी भी आपको धन संबंधी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगला जो आपका प्रश्न होगा इससे संबंधित कि क्या स्त्रियां इस उपाय सकती है? जी हाँ, कोई भी इस उपाय को कर सकता है, स्त्री हो पुरुष हो, कोई भी इस उपाय को वृद्धा से करें। अगर स्त्रियां इस उपाय को कर रही है तो सिर्फ आपको यह ध्यान रखना है कि आप पीरियड्स की अवस्था में इस उपाय को न करें। जब आप शुद्ध हो तभी इस उपाय को करें। और जब आप यह उपाय करें, आपको एक ही बात का ध्यान रखना है कि आप जब वह मिट्टी उठा रहे हो पीपल वृक्ष के नीचे से, तो आपको कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं, चुपके से आपको मिट्टी उठानी है। अगर आसपास लोग होते भी हैं तब इतनी सावधानी से आप मिट्टी उठाए कि कोई आपको देखे नहीं या तो के नहीं। बस अगर आप इस तरह से इस उपाय को कर लेते हैं, यकीन मानिए बहुत ही चमत्कारी लाभ होता है। इस उपाय को करने से पीपल का वृक्ष देव वृक्ष समझा गया है, श्री हरि विष्णु और सभी देवी देवताओं का पितरों का वृक्ष समझा गया है। तो इसके नीचे की मिट्टी इतनी पवित्र है कि आपके मन की कोई भी इच्छा हो बहुत जल्दी पूर्ण हो जाती है, बहुत जल्दी आपको चमत्कारी लाभ भी हासिल होता है। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। ये वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा।